तो क्या Khamzat Chimaev जो कि ufc के अंदर one of the most trash talking fighter, काफ़ी रैश फाइटर माने जाते हैं, वो फाइनली अब एक हम्बल फाइटर में कन्वर्ट हो चुके हैं और उनके अंदर काफ़ी ज़्यादा मैच्योरिटी आ रखी है। Khamzat Chimaev और kamaru usman का उनकी UFC 294 की को मेन इवेंट फाइट से पहले एक इंटरव्यू कराया गया, face off interview kind of आप उसको समझ सकते हो। उसके अंदर Khamzat Chimaev का जो एटीट्यूड था फाइट गेम की तरफ वो काफ़ी ज़्यादा बदला हुआ दिख रहा था। तो इन सब चीज़ों के बारे में इस वीडियो के अंदर डिस्कस करेंगे, लेकिन उससे पहले आप सब वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा ufc का ऐसा ही कंटेंट हिंदी में एंजॉय करने के लिए। तो Khamzat Chimaev को काफ़ी ज़्यादा एक रैश फाइटर समझा जाता था, वो अपने अपोनेंट को काफ़ी ज़्यादा ट्रैश टॉक करते थे, बट स्पेसिफिकली इस फाइट के अंदर जो उनके कैरियर की one of the biggest fights मानी जा रही है, सबसे ज़्यादा इंप्लीकेशंस है, नंबर वन कंटेंडर फाइटर, इस फाइट के अंदर हम देख रहे हैं Khamzat Chimaev की टीम की तरफ से बिल्कुल भी ट्रैश टॉकिंग नहीं हो रही। इनफैक्ट kamaru usman की तरफ से भी उतना कुछ ज़्यादा बोला नहीं जा रहा है। और कल जब मैंने ये फेस ऑफ इंटरव्यू देखा उसमें उनसे पूछा गया, चेल सनन ने पूछा कि आपका प्रेडिक्शन क्या है, तो उसके ऊपर भी Khamzat Chimaev ने काफ़ी मैच्योर रिस्पॉन्स दिया और वो ये दिया कि गिलबर्ट बर्न्स वाली फाइट के बाद उनको एक रियलाइजेशन हुआ कि आप गेम को गेम की तरह खेल सकते हो, ये फाइट गेम है, ये कभी भी पलट सकता है, एक लकी पंच भी आपको कनेक्ट हो सकता है तो प्रॉब्लम में फंस सकते हो। और ये चीज़ का रियलाइजेशन Khamzat Chimaev को हो रखा है और इस चीज़ का मेंशन उन्होंने अपने इंटरव्यू के अंदर करा। तो आप सबको लग रहा होगा कि ये सारी चीज़ें मैं आप सबको वीडियो में क्यों बता रहा हूँ, तो ये सारी चीज़ों का बहुत ज़्यादा इंप्लीकेशन होता है फाइट के अंदर। फाइट गेम में यहाँ पर जो octagon में स्टेप इन करने से पहले फाइटर की एक खुद की एक मेंटल वॉर होती है, उसकी मेंटालिटी को जज करा जाता है। वो जो 25 मिनट की फाइट, 15 मिनट की फाइट हम वहाँ पर देखते हैं octagon के अंदर, वो बहुत छोटा पार्ट होता है फाइट गेम का। फाइट गेम उससे पहले बहुत लंबा चल रहा होता है। और Khamzat Chimaev पिछले एक साल से ufc के अंदर फाइट नहीं किए, पर्सनली उनके मेंटल लेवल पे भी बहुत ज़्यादा इफेक्ट पड़ा होगा। खुद से भी ये सारी चीज़ को फील कर सकते हो। अगर आपको बोला जाएगा कि आप ufc का एक बहुत ही ज़्यादा पोटेंशियल चैंपियन और बहुत ही ज़्यादा सुपरस्टार बनने की कैपेबिलिटीज़ रख सकते हो, पर सडनली आपके साथ कुछ कैरियर्स में ऐसी ऐसी चीज़ें हो जाती हैं जिसके कारण आप एक साल से भी ज़्यादा तक फाइट नहीं कर सकते हो, वो भी बिना किसी रीज़न के, ना किसी इंजुरी के। तो ये चीज़ सेम हमने Khamzat Chimaev के साथ देखा, ऑलमोस्ट एक साल से भी ऊपर हो चुका है उनके पास फाइट के लिए। और यहाँ पर एक बहुत ही ज़्यादा प्रेशर Khamzat Chimaev के ऊपर है कि उनको एक विक्ट्री बहुत ही बुरी तरीके से चाहिए इस टाइम पे, तभी वो कंटेंडरशिप में जा सकते हैं और जो उनका नाम है और जो उनकी हाइप है उनको लेजिटिमाइज किया जा सकता है। यूजुअली हम देखते थे कि Khamzat Chimaev अपने इंटरव्यूज, अपने बिल्डअप में, फाइट में अपने अपोनेंट को काफ़ी ज़्यादा ट्रैश टॉक करते रहता था, स्मैश एवरीबॉडी वगैरह वगैरह चलते रहता था, बट इस फाइट में स्पेसिफिकली कुछ भी ऐसा दिख नहीं रहा है। Khamzat Chimaev इवन एम्बेडेड वाले जो एपिसोड्स है उसमें भी कुछ बहुत ज़्यादा ऐसी चीज़ें नहीं कह रहे हो, काफ़ी ज़्यादा लेजर फोकस लग रहा है मुझे वो इस टाइम पर फाइट के लिए कि बस उनको फाइट में जाना है और किसी तरीके से विक्ट्री निकालनी है। और मे बी एक और रीज़न ये भी हो सकता है कि Khamzat Chimaev की टीम को पता है कि kamaru usman कितना बड़ा खतरा है यहाँ पर फाइट के लिए, और इसलिए भी वो यहाँ पर सिर्फ फाइट पे फोकस कर रहे हैं और ट्रैश टॉकिंग वाले गेम को इस फाइट के लिए शायद अलग रख दिया। पाउलो कोस्टा के साथ फाइट होती तो शायद Khamzat Chimaev यहाँ पर ट्रैश टॉकिंग करता और काफ़ी सारी ट्रैश टॉकिंग ऑलरेडी चल भी रही थी। तो ट्रैश टॉकिंग के ऊपर एक जनरलाइज मैंने एक बहुत अच्छा वीडियो बना रखा है अपने Members के लिए। तो अगर आप सब मेंबरशिप लेते हो चैनल की तो आपको वो वीडियो दिख जाएगा, आप देख सकते हो। ऐसा कोई कंपलसरी नहीं है कि लेना ही लेना है, आपकी अगर मर्जी है आप सबको ये सारा एक्सक्लूसिव कंटेंट देखना है तो आप सब मेंबरशिप लेना का कंसिडर कर सकते हो। टिल then अगर आपको वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और अपना ओपिनियन नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर डाल के जाइएगा। तब के लिए मिलता हूँ आप सबको नेक्स्ट वीडियो में अगले अपडेट के साथ। Bye bye.